हेलो स्टूडेंट्स, मैं Saurabh Awasthi आपके लिए इस वीडियो में लेके आया हूँ रणथंभौर के चौहान, जिसमें मुख्य रूप से हम Hammirdev Chauhan के बारे में अध्ययन करेंगे और उससे पूर्व के कुछ विशेष चौहान के वंश के शासकों के बारे में देखेंगे, रणथंभौर के चौहानों के बारे में। देखिए, रणथंभौर के चौहानों का जो संस्थापक है वो है पृथ्वीराज चौहान तृतीय का पुत्र गोविंदराज। कुतुबुद्दीन ऐबक जो उस समय दिल्ली का सुल्तान था और मोहम्मद गौरी का उत्तराधिकारी था। मोहम्मद गौरी का दिल्ली में उत्तराधिकारी था। मोहम्मद गौरी ने इससे अपनी पुत्री का विवाह भी किया और उसको दिल्ली स्थित मोहम्मद गौरी के साम्राज्य का वारिस बना दिया या उसको जिम्मेदारी संभालने की जिम्मेदारी को किसने, मोहम्मद गौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को दे दी। मोहम्मद गौरी की मृत्यु के पश्चात या उसके भारत से जाने के पश्चात ग्यारह सौ पचानवे में, यहाँ तक मोहम्मद गौरी की मृत्यु नहीं हुई थी, लेकिन ग्यारह सौ पचानवे में जो पृथ्वीराज तृतीय था उसका भाई था हरिराज, उसके द्वारा अजमेर में गोविंदराज को चुनौती दी जा रही थी और गोविंदराज उस समय छोटा था जिस समय पृथ्वीराज की मृत्यु हुई थी, इसलिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने अजमेर में मुस्लिम शासन स्थापित करके गोविंदराज को एक नया राज्य प्रदान किया, वो था रणथंभौर का। और इस तरीके से रणथंभौरों के चौहान वंश की स्थापना होती है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए, आरपीएससी में पहले भी पूछा गया है ये प्रश्न कि चौहान वंश का, रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन है, तो गोविंदराज माना जाता है। और यह कौन है, पृथ्वीराज तृतीय का पुत्र है। इसके बाद कुछ शासक हैं जैसे बल्हन देव या भल्लन देव। बल्लन देव या बल्हन, उसके पुत्र जो गोविंदराज का पुत्र था बल्लन देव ने प्रारंभ में तो जो दिल्ली के गुलाम वंश के शासक थे, दिल्ली सल्तनत थी, उसके प्रति क्या किया, स्वामी भक्ति प्रदर्शित की, उसके प्रति सम्मान बनाए रखा और उसकी अधीनता स्वीकार कर। लेकिन शीघ्र ही वो स्वतंत्र शासक, एक इंडिपेंडेंट किंग की तरह व्यवहार करने लगे। इसके कारण नाराज होकर जो कुतुबुद्दीन ऐबक का दास था इल्तुतमिश, जो कुतुबुद्दीन के बाद दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठा, उसने बारह सौ छब्बीस में आक्रमण किया। किसके ऊपर? बल्लन देव या बलहन के ऊपर। लेकिन इसके बाद जो बल्लन देव है उसको उसने क्या किया, रणथंभौर पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया।
इसके पश्चात कुछ समय तक तुर्कों का रणथंभौर पर अधिकार रहा। यानी ये जो 1226 में इल्तुतमिश ने जो रणथंभौर पर आक्रमण किया और उसके पश्चात अधिकार किया, तो इसके पश्चात बल्लन देव की स्थिति थोड़ी सी असहज हो गई, उसको रणथंभौर से पलायन करना पड़ा। हालांकि इल्तुतमिश के जाने के पश्चात वो लगातार इसको प्राप्त करने का प्रयास करते रहे। बल्लन देव के बाद उसका उत्तराधिकारी थे प्रहलादन, प्रहलाद या प्रहलादन मिलता है, वीर नारायण। ये भी इनका कार्यकाल संक्षिप्त रहा। इन्होंने भी प्रयास किए वापस से रणथंभौर को प्राप्त करने के लिए। जो मुख्य व्यक्ति है जिसने रणथंभौर को प्राप्त किया वो है बाघभट्ट। ये वीर नारायण के बाद चौहानों का गद्दी पर बैठा। ये वीर भी था, पराक्रमी भी था और कुशल राजनीतिज्ञ था। इसके समय दिल्ली सल्तनत की कुछ परिस्थितियां भी प्रतिकूल हो गई, क्योंकि इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई थी और इल्तुतमिश की मृत्यु के पश्चात रजिया जो उसकी पुत्री थी वो शासक बनी दिल्ली की, और रजिया के शासक बनने के पश्चात वहाँ के जो मुसलमान सरदार थे वो कहीं ना कहीं रजिया को पसंद नहीं कर रहे थे और वो रजिया के विरुद्ध षड्यंत्र कर रहे थे। इस समय रजिया मुख्य रूप से कहाँ पर संलग्न थी? दिल्ली में जो तुर्क मुसलमान सरदार थे जो उसके खिलाफ षड्यंत्र कर रहे थे, उसके खिलाफ उनके षड्यंत्रों को दबाने में मशगूल थी, उनको षड्यंत्रों को शांत करने में लगी हुई थी। ऐसे समय लगातार बाघभट्ट जो रणथंभौर में स्थित तुर्क सेना थी उसके ऊपर आक्रमण करके उसको लगातार परेशान कर रहा था। कुछ समय तक तो रजिया सुल्तान ने क्या किया, इस आक्रमण को कहीं ना कहीं उसका सामना किया, लेकिन आखिरकार जब रजिया लगातार इसके आक्रमण से परेशान हो गई तो उसने अपनी तुर्क सेना को रणथंभौर से वापस बुला लिया और इस प्रकार बाघभट्ट ने वापस से रणथंभौर पे अपना अधिकार ले लिया। तो आपसे ये आरपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रणथंभौर पर वापस से अधिकार किस चौहान वंश के शासक ने किया? गोविंदराज के बाद आपके लिए ऑप्शन आएंगे वल्हन देव, प्रहलाद, वीर नारायण और बाघभट्ट। तो आपका आंसर क्या होगा? बाघभट्ट। ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद रणथंभौर पर तीन आक्रमण हुए नासरुद्दीन महमूद के काल में। अब चूंकि इसके बाद रजिया के बाद कुछ समय तक दिल्ली में एक अस्थिरता भरा दौर रहा, एक के बाद एक के बाद शासक बदले जाने लगे। फिर इसके बाद 1246 से लेके 1266 तक का काल, ये नासिरुद्दीन महमूद का शासनकाल। 1246 से लेके 1266 के बीच में शासनकाल तो नासिरुद्दीन महमूद का है, लेकिन वास्तव में यहाँ पे शासन कौन कर रहा था? बलबन। बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नासिरुद्दीन महमूद से कर दिया था और वजीर बन बैठा था। तो वास्तविक सत्ता का जो संचालन कर रहा था वो बलबन था। तो ये जो तीन आक्रमण हुए बारह सौ सैंतालीस अड़तालीस में, फिर बारह सौ तिरपन चौवन में और बारह सौ उनसठ अट्ठावन उनसठ में, ये तीनों आक्रमण रणथंभौर के ऊपर किए गए दिल्ली के तुर्क सुल्तान द्वारा, लेकिन ये तीनों ही असफल रहे। अर्थात इसमें रणथंभौर के जो मजबूत दुर्ग था उसको पराजित, उस पर विजय प्राप्त करने में दिल्ली की जो तुर्क सेना थी या शाही सेना थी वो सफल नहीं रही। इसके बाद आप देखिए जयसिम्हा, या इसको जैत्र सिंह भी बोलते हैं, इसका शासनकाल आया बागभट्ट के बाद, ये शासक बना रणथंभौर का। अच्छा, ये जो यहाँ पे शुरुआती दो आक्रमण है वो बागभट्ट के टाइम पे है और संभवतः तीसरा जो आक्रमण है उस टाइम पे जैत सिंह रणथंभौर का शासक बन गया था, लेकिन कहीं पे स्पष्ट उल्लेख नहीं मिलता है कि जयसिंह का शासनकाल कब से आरंभ होता है। जैत सिंह का या जयसिंह का, जो जयसिम्हा है या जयसिंह है, इसका शासनकाल कब से आरंभ होता है। लेकिन इस दौरान बलबन स्वयं गद्दी पर बैठ गया बारह सौ छियासठ में। बारह सौ छियासठ में नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु के पश्चात बलबन दिल्ली का शासक बना और बलबन इस समय मंगोलों को सल्तनत से दूर रखने के लिए दिल्ली सल्तनत के खिलाफ विभिन्न प्रकार के विद्रोहों को दबाने में मशगूल रहा। तो इस दौरान जैत्र सिंह का या जयसिम्हा का जो शासनकाल था वो शांतिपूर्ण रहा, अर्थात इस दौरान किसी भी प्रकार के आक्रमण का सामना रणथंभौर के शासकों को, खासकर जैत सिंह को नहीं करना पड़ा। इसके बाद हम देखते हैं जैत सिंह का तीसरा पुत्र था Hammirdev Chauhan. देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में Hammirdev Chauhan. ये सबसे पहले बारह सौ बयासी में शासक बना और इसका तेरह सौ एक तक शासन है पहली बार इसका शासन का। अच्छा, हम देखें कि Hammirdev Chauhan के बारे में जानकारी के कौन-कौन से स्रोत मिलते हैं। अब देखिए, यहाँ से आरपीएससी में बहुत बार क्वेश्चन पूछे हैं, तो आप ये सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है, इसको फाइव स्टार मान के चलिएगा। लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। अब देखिए, मैं आपको थोड़ा सा इसको याद करवाने की कुछ ट्रिक्स बता देता हूँ, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में सभी एक जैसे नाम लगते हैं। हम्मीर महाकाव्य, हम्मीर रायण, हम्मीर रासो, हम्मीर बंधन, हम्मीर हठ, सभी हम्मीर से रिलेटेड हैं और कंफ्यूजन बड़ा है। तो देखिए, सबसे पहले तो हम्मीर महाकाव्य, महाकाव्य पांच अक्षर का शब्द है और नयन चंद भी यहाँ पे साढ़े पांच अक्षर का शब्द है, लगभग ये साढ़े पांच का है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, जहां महाकाव्य आता है वहां पे भी नयनचंद का नाम आएगा। नयनचंद सूरी द्वारा लिखा हम्मीर महाकाव्य। अब देखिए हम्मीर रायण, हम्मीर रायण में हम पढ़ते हैं हम्मीर रायण, तो इसमें रामायण जैसा शब्द छुपा हुआ है। रामायण का उल्लेख किसने लिखा? वाल्मीकि ने। लेकिन यहां पे व्यास मिलता है, आप ध्यान रखिएगा, व्यास भांड या भांडव ये इसका लेखक मिलता है। देखिएगा हम्मीर रायण, तो रायण से आप याद रखिएगा रामायण, रामायण वाल्मीकि ने, लेकिन हम्मीर रायण किसने लिखी है? व्यास भांड ने। अब देखिएगा हम्मीर रासों में दो शब्द का अक्षर है, ओ की मात्रा है, और जोधराज में भी ओ की मात्रा है और दो शब्द का अक्षर है जोध। तो देखिए हम्मीर रासो किसने लिखी है? जोधराज ने। अब थोड़ा थोड़ा सा आपको ट्रिक्स बनानी पड़ेंगी ताकि कितना भी एग्जामिनेशन में आपको कंफ्यूजन हो, कितना भी प्रेशर हो, तो भी आप इसको गलत ना करें। अब देखिए हम्मीर बंधन, अब देखिए कैलाश चाहता है पूरे अमृत को अपने बंधन में रखने का, तो अमृत कैलाश ने क्या लिखा? हम्मीर बंधन। तो बंधन कौन रखना चाहता है? कैलाश। किसको बांध के रखना चाहता है? अमृत को। इसके बाद में देखिए हठ, हठ कौन कर रहा है? चंद्रमा। कहां पे? शिव शंभु भोलेनाथ के शिखर पे बैठने की। तो आप देखिएगा यहाँ पे हमारे सभी जो मुख्य मुख्य ग्रंथ हैं, पांच ग्रंथ हैं हम्मीर से रिलेटेड। हम्मीर महाकाव्य लगभग पांच अक्षर का शब्द है और पांच अक्षर के जो इतिहासकार है जिसका नाम में लगभग पांच अक्षर है, साढ़े पांच अक्षर, नयनचंद सूरी मिलता है। फिर हम्मीर रायण, रामायण, रामायण का वाल्मीकि, लेकिन नहीं, यहाँ हम्मीर रायण लिखा है व्यास ने, तो व्यास भांडव या भांड। दूसरा है रासो, रासो तो जोध।
जोधराज। बंधन, बंधन कौन रखना चाहता है? कैलाश। किसको? अमृत को। तो अमृत कैलाश कौन सा लिखता है? हम्मीर बंधन। और हट, हट कौन किए हुआ है? चंद्रमा। कहाँ पे? शिखर पे बैठने। अच्छा, ये दो दो कृतियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये दो बुक्स हैं, खजाइनुल फुतूह और मिफ्ताहुल फुतूह। अब ध्यान रखिएगा, खजाइनुल फुतूह में अलाउद्दीन की विजयों का उल्लेख है, अलाउद्दीन, अलाउद्दीन की विजयों का उल्लेख है, ठीक है ना। और मिफ्ताहुल फुतूह में जलालुद्दीन खिलजी, जो इसका चाचा था और ससुर भी था, किसका? अलाउद्दीन का। जलालुद्दीन की विजयों का उल्लेख मिलता है, कि विजयों का उल्लेख मिलता है, ये बात ध्यान रखिएगा। और दोनों ही किसने लिखे हैं? अमीर खुसरो ने लिखे, ठीक है ना। अमीर खुसरो के दो प्रमुख ग्रंथ हैं, खजाइनुल फुतूह और मिफ्ताहुल फुतूह। देखिए, जलालुद्दीन थोड़ा सा मैच्योर था, ठीक है ना, तो मीठा बोलता था, सदके बोलता था। और जलालुद्दीन, इसीलिए जो आप ध्यान रखिएगा, जलालुद्दीन की जो विजयों का उल्लेख है वो किसमें है? मिफ्ताहुल फुतूह। मीठा बोलता था। जलालुद्दीन खिलजी की जो विजयों का उल्लेख किसमें है? अमीर खुसरो के ग्रंथ मिफ्ताहुल फुतूह में। और खजाइनुल फुतूह ये खतरनाक था, कौन? अलाउद्दीन। तो उसकी विजयों का उल्लेख किसमें मिलता है? खजाइनुल फुतूह में, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये पूरा का पूरा एरिया ये आपके लिए आरपीएससी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए कुछ प्रमुख विद्वान जो Hammirdev Chauhan के उसमें थे, एक तो विजयादित्य था दरबार में, एक इसका गुरु राघव देव था, और एक कोटि यज्ञ का संपादन किया हम्मीर देव ने। ये बात ध्यान रखिएगा। उसका जो संस्थापक था, उसका जो पुरोहित था, वो कौन था? विश्वरूप। कभी भी पूछा जा सकता है, अभी तक आरपीएससी में ये प्रश्न नहीं पूछा गया है, ठीक है ना। तो तीन प्रमुख विद्वान हैं, विजयादित्य, राघवदेव और विश्वरूप। और विश्वरूप कौन है? कोटि यज्ञ का या यज्ञ का संपादक है, मुख्य पुरोहित है, जो इस यज्ञ को संपादित करता है, इसको ऑपरेट करता है। देखिए प्रारंभिक जीवन के बारे में देखें Hammirdev Chauhan के बारे में, तो पहली बार मैंने बताया जैत्र सिंह।
जैत सिंह ने अपने जीवन काल में ही, जीवन काल में ही क्या किया? हाँ ये लिखा हुआ है, देखिए, जीवन काल में ही बारह सौ बयासी ईस्वी में इसका राज्यारोहण संपन्न कर दिया। किसका? Hammirdev Chauhan. हालांकि ये तीसरा पुत्र था। ये इस टाइप के हमें एग्जाम्पल कई बार देखने को मिलते हैं, जो सर्वाधिक योग्य पुत्र होता है राजा का, उसको राजा कई बार क्या करता है, अपना उत्तराधिकारी घोषित करता है। तो ऐसा ही एग्जाम्पल हमें यहाँ देखने को मिलता है, जैत सिंह या जयसिम्हा अपने तीसरे पुत्र जो Hammirdev Chauhan था उसको अपने जीवन काल में बारह सौ बयासी में क्या कर देता है, सिंहासन गद्दी पर बैठा देता है। अब देखिए आने वाले छह सालों में बारह सौ बयासी से लेके अट्ठासी के बीच में जो Hammirdev Chauhan है वो दिग्विजय की नीति का पूरे आसपास के सभी राजाओं को पराजित करने का काम करता है। वन बाई वन करके अधिकतर जो आसपास के सभी प्रमुख राजा हैं उनको क्या करता है, पराजित करता है। यहां से अब आरपीएससी के लिए प्रश्न बन सकता है, अभी तक नहीं आया है तो तैयार रहिएगा आप कि किन राजाओं को अपनी दिग्विजय योजना के अंतर्गत पराजित किया हम्मीरदेव ने। एक तो भीमरस का कौन था, अर्जुन था। दूसरा है भोज परमार मालवा का, मेवाड़ का समर सिंह। समर सिंह के नेतृत्व में इस समय मेवाड़ की शक्ति बहुत ज्यादा बढ़ रही थी। दिल्ली सल्तनत भी इसको पराजित करने में असमर्थ रही थी। इसको पराजित करना Hammirdev Chauhan के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी, जिसकी वजह से Hammirdev Chauhan की प्रतिष्ठा पूरे राजस्थान में फैल गई थी। एक आबू का शासक था प्रताप सिंह, इसको भी पराजित किया। तो अब यहां से आप तैयार रहिएगा, कभी आपके लिए प्रश्न आ सकता है कि निम्न में से किस शासक को हम्मीर देव द्वारा अपनी दिग्विजय की नीति के अंतर्गत पराजित नहीं किया गया। अर्जुन को किया था, भोज को किया था, समर सिंह को किया था, प्रताप सिंह को किया था। इसके अलावा मांडलगढ़ जो वर्तमान भीलवाड़ा में, वहां पे त्रिभुवनगिरी, लगभग इसको संभवतः करौली के नाम से जाना जाता है, वर्धनपुर, काठियावाड़ गुजरात के क्षेत्र में भी, और पुष्कर के आसपास के राजाओं को पराजित करते हुए वापस अपने राज्य में आया रणथंभौर में। और इसके पश्चात उसने कोटि यज्ञों का यज्ञों का संपादन किया या आयोजन किया। और इस कोटि यज्ञ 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 कह लो, कई बार आपको किताबों में मिलेगा कोटि यज्ञ, यज्ञ, कोटि यज्ञ या कोटि यज्ञ, इसका जो प्रमुख पुरोहित है जो इसको संपादित करता है वो कौन है, विश्वरूप। ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा, यहां से प्रश्न आपके लिए आरपीएससी के लिए बनता है। इधर भी आपके लिए आरपीएससी से क्वेश्चन बनता है, ये विश्वरूप वाला अभी तक नहीं पूछा गया है, बी प्रिपेयर्ड। अब देखिएगा हम्मीरदेव और जलालुद्दीन खिलजी का संघर्ष। देखिए जलालुद्दीन खिलजी ने जो गुलाम वंश की के जो शासक थे बिल्कुल ही कमजोर बच्चे जैसे शासक थे, क्योंकि बलबन के बाद कोई सशक्त गुलाम वंश का शासक नहीं रहा था। और गुलाम वंश का अंत होता है बारह सौ नब्बे में। गुलाम वंश था दिल्ली में, उसका बारह सौ नब्बे में अंत कौन करता है? जलालुद्दीन खिलजी। ये हत्या करके इसके अंतिम शासक की और खिलजी वंश की स्थापित कर, खिलजी वंश की स्थापना करता है। खिलजी वंश का संस्थापक जिस समय जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली का सुल्तान बना, उस समय उसके लिए हम्मीर देव बहुत बड़ी चुनौती था। कारण क्या था कि दिल्ली से जो रणथंभौर की दूरी थी वो बहुत ज़्यादा नहीं थी और वहाँ पे किसी एक शक्तिशाली शासक का होना दिल्ली के लिए बड़ा ही खतरनाक था। इसलिए जलालुद्दीन खिलजी द्वारा दिल्ली पर दो बार अभियान किए गए। पहला अभियान बारह सौ नब्बे में और दो वर्ष बाद बारह सौ बानवे में दूसरा अभियान। तो ईयर याद रखिएगा आप, यहाँ से प्रश्न बिल्कुल पूछा जा सकता है कि जलालुद्दीन खिलजी का हम्मीर देव के खिलाफ प्रथम अभियान कब था? बारह सौ नब्बे में। दूसरा अभियान कब था? बारह सौ बानवे में। अब देखिए, जैसे ही ये दिल्ली की जो गद्दी पे बैठा जलालुद्दीन खिलजी, उसने हम्मीर देव के विरुद्ध अभियान करने का निर्णय लिया, क्योंकि वो हम्मीर देव की शक्ति को रोकना चाहता। झाइन का दुर्ग, सुल्तान जो दिल्ली का था जलालुद्दीन खिलजी ने झाइन के दुर्ग पर अपना अधिकार कर लिया। झाइन के दुर्ग को देखिए रणथंभौर की कुंजी कहा जाता है। ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। रणथंभौर के दुर्ग की कुंजी किसे कहा जाता है? झाइन के दुर्ग को। यानी ये प्राथमिक क्षेत्र था, प्राथमिक दुर्ग था जो कहीं ना कहीं इसके रास्ते में पड़ता था, रणथंभौर के दुर्ग को जीतने के रास्ते में। तो झाइन के दुर्ग पर तो क्या किया जलालुद्दीन खिलजी ने अधिकार कर लिया, लेकिन इस दौरान जो राजपूत सेनापति था गुरदास सैनी, ये मारा गया। ये बात ध्यान रखिएगा, आरपीएससी में ये पूछा जा सकता है। देखिए, मरने वाले प्रश्न अधिकतर पूछे जाते हैं, कौन मरा इस युद्ध में, ये आप ध्यान रखिएगा। जो भी इस टाइप के सेनापति या इस टाइप के व्यक्ति मरते हैं उनसे प्रश्न आपके लिए पॉसिबल है, क्योंकि Hammirdev Chauhan के ही आक्रमण में देखिएगा आगे नुसरत खान के बारे में प्रश्न आया है। पहले आरपीएससी में पूछा जा चुका है कि अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के दौरान अलाउद्दीन का कौन सा सेनापति मारा गया? नुसरत खान। तो यहाँ पे भी ध्यान रखना है, जलालुद्दीन के प्रथम आक्रमण के दौरान राजपूत सेना का कौन सा जो सेनापति था वो मारा गया? गुरदास सैनी।
झाइन के दुर्ग पर आक्रमण कर लिया गया और इसके बाद आगे का रणथंभौर के दुर्ग को जीतने का प्रयास किया, लेकिन इस प्रयास में शाही सेना या दिल्ली सल्तनत की जो खिलजी वंश की सेना थी वो सफल नहीं हो पाई। और आखिरकार जो दिल्ली की थोड़ी सी परिस्थितियां ऐसी रही जिसकी वजह से वापस से सुल्तान को रणथंभौर का ये अभियान बीच में ही छोड़ के वापस दोबारा दो वर्ष बाद जलालुद्दीन खिलजी ने वापस से इसके खिलाफ अभियान किया। यह अभियान भी ज़्यादा सफल नहीं रहा और इसमें राजपूत सेनाओं ने बहुत क्षति पहुंचाई। किसको? आपकी, या गलती से मुगल सेना लिखने में आ गया है, आप ध्यान रखिएगा, दिल्ली सल्तनत की सेना, दिल्ली सल्तनत की सेना को अत्यधिक क्षति पहुंचाई या जलालुद्दीन खिलजी की सेना को अत्यधिक क्षति पहुंचाई। जब बहुत भयंकर क्षति हुई सेना को तो यहाँ पे जलालुद्दीन ने एक स्टेटमेंट दिया। ये आपसे पूछा जा सकता है कि ये स्टेटमेंट किसका है। मैं ऐसे सैकड़ों किलो, कुछ किताबों में लिखता है, मैं लिखा मिलता है, मैं ऐसे दसों किलो को मुसलमान के एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता, या मैं ऐसे सैकड़ों किलो को मुसलमानों के एक बाल के बराबर भी महत्व नहीं देता। ये किसका स्टेटमेंट है? जलालुद्दीन खिलजी का। कब दिया? ये रणथंभौर के द्वितीय अभियान के समय दिया गया। तो ये बात ध्यान रखिएगा, आरपीएससी में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निम्न में से इस कथन पर विचार कीजिए, ये किस शासक का है? मैं ऐसे सैकड़ों किलों को भी मुसलमान के एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता है। जलालुद्दीन खिलजी का है और हम्मीर देव के विरुद्ध द्वितीय आक्रमण बारह सौ बानवे के समय ये दिया गया। अब देखिए हम्मीर देव और अलाउद्दीन खिलजी। अब देखिए अलाउद्दीन खिलजी का जलालुद्दीन क्या था? जलालुद्दीन चाचा भी था, रियल चाचा था, और इसका ससुर भी था, दोनों संबंध थे। फिर भी अलाउद्दीन खिलजी ने सत्ता प्राप्त करने के लिए बारह सौ छियानवे में जलालुद्दीन की क्या कर दी? हत्या कर दी। और हत्या भी बड़ी बीभत्स की थी। उसने जलालुद्दीन का सिर काट के पूरी सेना के समक्ष घुमाया और पूरी सेना से पूछा, किसी को मेरे सुल्तान बनने के ऊपर कोई आपत्ति है क्या? तो ऐसे व्यक्ति से कौन पंगा ले सकता है या उसका कौन विरोध कर सकता है जो अपने रियल चाचा और ससुर को भी जिंदा नहीं छोड़े। ठीक है ना। तो अलाउद्दीन साम्राज्यवादी शासक था, महत्वाकांक्षा महत्वाकांक्षी शासक था, इसीलिए इसने अपने जो चाचा था जलालुद्दीन खिलजी, उसको मार कर क्या किया, सत्ता प्राप्त की। अब देखिए रणथंभौर पर आक्रमण के कारण क्या थे। पहली चीज तो रणथंभौर की दिल्ली के काफी निकट था, निकटता, और दूसरा सामरिक दृष्टि से महत्व। अब दोनों ही समझिए, दिल्ली के पास था बिल्कुल, और दिल्ली से जो दक्षिण की ओर रास्ता जाता था उसके मुख्य रास्ते पे यह पड़ता था, और रणथंभौर का दुर्ग बहुत मजबूत दुर्ग था, इसलिए पहली बात तो सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण था, क्योंकि यह जो दुर्ग था इसी के पास से होते हुए दक्षिण भारत के लिए रास्ता जाता था। आज भी हम देखेंगे दिल्ली और मुंबई जो ट्रैक है वो सवाई माधोपुर से होके गुजरता है, ठीक है ना। तो आज भी प्राचीन काल का वही रास्ता सबसे ज़्यादा उपयोग में लिया जाता है दक्षिण भारत में जाने के लिए। तो पहला कारण सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण, दूसरा कारण दिल्ली के काफ़ी निकट होना, तीसरा कारण ये भी माना जाता है कि जलालुद्दीन खिलजी ने दो बार प्रयास किए और ये दोनों ही प्रयास क्या रहे, असफल रहे। तो ये भी कहीं ना कहीं उसके मन में एक कारण रहा होगा। तीसरा महत्वाकांक्षी साम्राज्यवादी शासक था, ये स्वयं को सिकंदर ए सानी कहता, सिकंदर ए सानी यानी द्वितीय सिकंदर कहता था, द्वितीय सिकंदर कहता था। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अच्छा, इसके एक जो वजीर ने इसको सलाह दी कि आप विश्व विजय के बजाय पहले भारत विजय कीजिए, इसीलिए इसने पूरे विश्व विजय का जो सपना था उसको त्याग कर क्या किया, भारत विजय का जो कार्य था वो आरंभ किया। अब देखिए नैनचंद सूरी, मैंने आपको बताया था, उसके रचना है हम्मीर महाकाव्य। इसके अनुसार हम्मीर द्वारा जो अलाउद्दीन पे खिलजी पे आक्रमण किया उसका मुख्य कारण था, ये बात ध्यान रखिएगा, पहले आरपीएससी में पूछा गया है कि रणथंभौर के दुर्ग पर अलाउद्दीन का आक्रमण करने का कारण क्या था। अलाउद्दीन के दो सेनापति थे, विद्रोही सेनापति मीर मोहम्मद शाह और उसका भाई कैहब्रू, इसको शरण देना। अब ये बात ध्यान देखिए, घटनाक्रम को समझिए। बारह सौ निन्यानवे में अलाउद्दीन ने गुजरात विजय के लिए सेना भेजी अपनी। इस गुजरात विजय के लिए जब सेना भेजी तो गुजरात विजय के पश्चात जो लूट का माल था, लूट के माल के बंटवारे को लेकर मंगोल सेनापति, ये मीर मोहम्मद शाह मंगोल था, मंगोल सेनापति मोहम्मद शाह और उसका भाई कैहब्रू, द्वारा विद्रोह कर दिया। किसके खिलाफ? अलाउद्दीन के खिलाफ। अच्छा, इन मंगोलों को नवीन मुसलमान के नाम से भी जाना जाता है, ये भी बात ध्यान रखिएगा। उस समय मंगोल किस नाम से जाने जाते थे? नवीन मुसलमान के नाम से। तो मंगोल सेनापति मोहम्मद शाह कैहब्रू द्वारा विद्रोह कर दिया गया और लूट के माल को लेकर कहाँ पहुंच गए? ये हम्मीरदेव की शरण में पहुंच गए। हम्मीरदेव उस समय कोटि यज्ञ संपादित करने के पश्चात किस पे था? मुनिव्रत धारण किए हुए था। तो ऐसे टाइम पे उसने अपने शरण में आए हुए किसी व्यक्ति को शरण देने से इनकार नहीं कर पाया और उसने राजपूत धर्म को पालन करते हुए, क्योंकि राजपूत धर्म कहता है कि शरणागत को शरण देनी चाहिए, और मोहम्मद शाह और कैहब्रू को उसने शरण दे दी। ये सबसे प्रमुख कारण था इस युद्ध का, रणथंभौर के आक्रमण के। अब देखिए, हम्मीरदेव के विरुद्ध अलाउद्दीन का पहला अभियान। सबसे पहले तो बारह सौ निन्यानवे में, ये वही पृष्ठभूमि है कि अंत में अलाउद्दीन ने क्या किया, उलूग खान, अल्प खान, नुसरत खान, ये इसके प्रमुख सेनापति थे और भाई भी थे। देखिए, अल्प खान, उलूग खान, नुसरत खान, ये इसके भाई भी थे और सेनापति भी थे। विभिन्न अभियानों में इन्होंने क्या किया है, सेना का नेतृत्व किया है। अब देखिए, इनके नेतृत्व में एक बड़ी विशाल सेना रणथंभौर पर अधिकार करने के लिए भेजी। सेना ने रणथंभौर की कुंजी, मैंने आपको पहले बताया था, झाइन पर अधिकार कर लिया और उलूग खान ने यहाँ पे झाइन का नाम बदलकर नौ शहर रख दिया। ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है, अभी तक प्रश्न नहीं पूछा गया है कि उलूग खान द्वारा झाइन का नाम, झाइन के दुर्ग का नाम बदलकर कौन सा शहर रखा, नौ शहर। आप इसको याद रखिएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट बनता है, इसी टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब देखिए, हमीरदेव इस समय मुनिव्रत में व्यस्त था कोटि यज्ञ समाप्ति के पश्चात, इसलिए उसने दो अपने मुख्य सेनापति भीम सिंह और धर्म सिंह को इनके विरुद्ध अभियान के लिए भेजा। अब देखिएगा यहाँ पे क्या था, अल्प खान के अधीन एक सेना को जंगलों में छुपा दिया गया था, क्योंकि रणथंभौर के जो जंगल हैं वो बहुत घने हैं, तो कुछ सेना की छोटी छोटी टुकड़ियों को अल्प खां के अधीन क्या कर दिया गया था, छुपा दिया गया था, और बाकी की सेना उलूग खान नुसरत खां के नेतृत्व में भीम सिंह और धर्म सिंह से जा भिड़ी। दोनों सेनाओं में भयंकर युद्ध हुआ, लेकिन इसमें अलाउद्दीन की सेना की पराजय हुई। अब इस सेना से, सेना पराजित होने के पश्चात सामान छोड़ के भाग गई। इस लूट के सामान को लेकर धर्म सिंह और भीम सिंह वापस आ रहे, लेकिन जो अल्प खान के नेतृत्व में जो सेना छुपी थी उसने क्या किया, इनके पीछे आक्रमण किया, पीछे से आक्रमण। तो भीम सिंह, ध्यान रखिएगा भीम क्या है, ताकतवर है। तो उसने धर्म सिंह से कहा कि भाई ऐसा है, छोटे मोटे कुछ सैनिक रह गए होंगे, उनको मैं पराजित करके आता हूँ, आप लूट के माल को लेके रणथंभौर के दुर्ग में चलिए, मैं अभी शीघ्र में शीघ्रता से इनको पराजित करके आता हूँ। लेकिन कई बार आपका ओवर कॉन्फिडेंस आपकी मृत्यु का कारण बनता है। और यहाँ पे भी अल्प खां के नेतृत्व में जो छुपी हुई सेना थी, इसने क्या किया, भीम सिंह के ऊपर चौतरफा आक्रमण किया और भीम सिंह इस युद्ध में मारा गया। अब यहां से घटनाक्रम परिवर्तित होता है जो कहीं ना कहीं रणथंभौर के लिए घातक सिद्ध होता है। यहाँ पे हम्मीर देव ने धर्म सिंह को इस भीम सिंह की मृत्यु का उत्तरदायी माना और इसे अपमानित भी किया, अपमानित किया और अपमानित करने के साथ साथ इसको क्या कर दिया, अंधा कर दिया। इससे धर्म सिंह की प्रतिष्ठा को बड़ा भारी धक्का लगा और हम्मीर देव ने भोजराज नाम के एक व्यक्ति को नया मंत्री बना दिया। भोजराज ज्यादा योग्य व्यक्ति नहीं था और वह रणथंभौर की जो बिगड़ी हुई स्थिति थी उसको संभाल नहीं पाया और शीघ्र ही क्या हो गया, अलोकप्रिय हो। ऐसे टाइम पे जो धर्म सिंह था वह प्रतिशोध की भावना से धधक रहा था, इसके मन में एक ज्वाला धधक रही थी प्रतिशोध की। हम्मीर देव के प्रति ये नाराज हो गया था मनी मन में, इसके मन में हम्मीर देव के प्रति घृणा भर चुकी थी, इसलिए इसने क्या किया, राज्य की आय बढ़ाने का प्रस्ताव रखा, क्योंकि इस समय स्थिति आर्थिक रूप से कमजोर हो गई थी, लगातार युद्ध हो रहे थे और कोई बड़ा आर्थिक इस समय लाभ भी प्राप्त नहीं हुआ था, क्योंकि कोई लंबे समय से किसी क्षेत्र को नहीं जीता था। तो ऐसे टाइम पे धर्म सिंह ने क्या कहा, मैं राज्य की आय बढ़ा दूंगा, और इसका आश्वासन देकर उसने वापस से जो वहां के प्रधानमंत्री पद का जो अधिकार थे वो वापस से प्राप्त कर लिए। जैसे ही ये वहां पे वापस से मंत्री बना, इसने बढ़ते ही मंत्री बनते ही क्या कर दिए, करों को बढ़ा दिया और लोगों से जबरदस्ती से करों की वसूली करने लगा। इससे क्या हो गया, जनता में असंतोष हो गया और हम्मीर देव के खिलाफ चौतरफा लोगों में नाराजगी भर गई। दूसरी ओर क्या हुआ, धर्म सिंह को वापस से राजा वो मंत्री बनाने से जो भोजराज था, जो पहले धर्म सिंह के स्थान पर मंत्री बनाया गया था, ये नाराज होकर कहाँ चला गया, अलाउद्दीन के दरबार में चला गया। तो ये जो घटनाक्रम है ये बीच का, ये कहीं ना कहीं वापस से रणथंभौर के लिए घातक सिद्ध होता है, आंतरिक कलह। उसने क्या किया, ये अलाउद्दीन के पास पहुंच गया दरबार में और अलाउद्दीन को लगातार उकसाने लगा, किसके लिए, रणथंभौर पर आक्रमण करने के लिए।
बार बार मैं उसके कान में भरने लगा कि हम्मीर देव आपको कोई सम्मान नहीं देता है, आपको कुछ समझता नहीं है, अलाउद्दीन जैसे शासक को वो कुछ भी महत्व नहीं देता है। तो इससे कहीं ना कहीं अलाउद्दीन को लगा कि ऐसे शक्तिशाली शासक को पराजित किया जाना चाहिए। देखिए, अलाउद्दीन का पुनः अभियान, नुसरत खां की मृत्यु। अलाउद्दीन ने भोजराज के भोजराज के कहने पे क्या किया? भोजराज के कहने पे वापस से एक आक्रमण के लिए सेना भेजी, लेकिन ये सेना किसी प्रमुख सेनापति के नेतृत्व में नहीं थी। इस सेना में की जो मुठभेड़ राजपूत सेना से हुई हिंदू बाट की घाड़ी में, खाड़ी, घाटी में या खाड़ी कह लो कि कुछ भी कह लो, घाटी में, इसमें इससे क्या हुआ, चौहान सेना ने, जो राजपूत की सेना थी उसने शाही सेना को बुरी तरीके से पराजित किया। इसके पश्चात सुल्तान को ये चीज बड़ी अखरी, उसने अपने प्रमुख सेनापति उलूग खान, नुसरत खान को पुनः एक बड़ी सेना लेके कहाँ भेजा, रणथंभौर पे आक्रमण करने के लिए भेजा। अब उलूग खान, नुसरत खान ने शीघ्र ही झाइन पे वापस से कब्जा कर लिया और इस समय उलूग खां, इसने महल नसी नाम का एक दूत था, उसके माध्यम से हम्मीरदेव साम Hammirdev Chauhan के सामने दो प्रस्ताव पहुंचाए। उसने संदेश भिजवाया और कहा, भाई हमें ज़्यादा लंबा संघर्ष नहीं करना है, हमें तो दो चीज़ चाहिए, एक तो मोहम्मद खां और कहब्रू जो हमारे नवीन मुसलमान हैं या मंगोल सेनापति हैं, उनको वापस भेज दो, हमें सौंप दो, और दूसरा जो हम्मीर देव की पुत्री थी देवल देवी या देवल दी, उसका विवाह सुल्तान से कर दीजिए। हम्मीर देव ने आखिरकार ये मांगों को ठुकरा दिया। हम्मीर देव ने ये प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया। हालांकि देवल देवी इस चीज के लिए तैयार थी। देवल देवी ने क्या कहा कि अगर देवल देवी या देवल दी, देवल दी कहती है कि अगर मेरा बलिदान देके, अगर मुझे सौंपने से रणथंभौर के लोगों के ऊपर आया हुआ खतरा टल सकता है तो मैं अलाउद्दीन से शादी करने के लिए तैयार हूं। लेकिन हम्मीर देव जो एक आत्मस्वाभिमानी व्यक्ति था, उसने देवलदी के इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया और उसने एक ही प्रस्ताव को भिजवाया उलूग खां को कि मैं संघर्ष का रास्ता चुनूं। आखिरकार उलूग खां ने रणथंभौर पर घेरा डाल दिया। घेरा डालने के पश्चात इन्होंने चारों तरफ से बड़े बड़े चबूतरे बनाने चालू कर दिए रणथंभौर दुर्ग के चारों ओर आक्रमण करने के लिए।
इसके बाद इस दौरान जब पत्थरों से आक्रमण हो रहा था रणथंभौर दुर्ग के ऊपर, तो दूसरी ओर से भी पत्थरों से शाही सेना के ऊपर क्या हो रहा था आक्रमण। इस दौरान एक बड़ा विशाल पत्थर किसके, नुसरत खां के ऊपर आके गिरा, जिससे वो घायल हो गया और बाद में उसकी मृत्यु हो गई। ये प्रश्न पहले पूछा जा चुका है आरपीएससी में कि रणथंभौर आक्रमण के दौरान अलाउद्दीन के किस सेनापति की मृत्यु हुई, नुसरत खां की। तो आप ये ध्यान रखिएगा। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि जलालुद्दीन खिलजी के आक्रमण के दौरान जो गुरदास सैनी था, जिस राजपूत सेनापति की मृत्यु हुई थी, तो वो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। हमें यही चीज देखना होता है कि किस तरह टाइप के प्रश्न आते हैं और उसी टाइप के दूसरे प्रश्नों को हमें क्या करना चाहिए, तैयार करके रखना चाहिए। हमीर ने शाही सेना पर आक्रमण किया और इस समय से निराशा हो गई। जैसे ही नुसरत खां की मृत्यु हुई तो जो सुल्तान की सेना थी वो कहीं ना कहीं नुसरत खां की मृत्यु का जो सदमा थी उसको बर्दाश्त नहीं कर पाए, वो सभी निराशा में डूब गए। इस स्थिति का फायदा किसने उठाया, Hammirdev Chauhan ने। उसने क्या किया, शाही सेना के ऊपर आक्रमण किया और इस आक्रमण को जो शाही सेना थी वो संभाल नहीं पाई और उनको वापस से झाइन के दुर्ग को छोड़ के पीछे हटना। जब ये खबर पहुंची अलाउद्दीन खिलजी के पास, तो अलाउद्दीन स्वयं एक बड़ी सेना लेके कहां पे आया, रणथंभौर आया। उसने काफी लंबे समय तक प्रयास किया दुर्ग को जीतने का, लेकिन उसमें वो असफल रहा। आखिरकार उसने क्या किया, छल और कूटनीति का आश्रय लेने का निश्चय किया। देखिए, अलाउद्दीन खिलजी एक ऐसा शासक था जो साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से अपने शत्रु को परास्त करने में विश्वास रखने वाला था। इसलिए उसने हम्मीर देव के पास एक संधि का प्रस्ताव भेजा कि मैं आपसे संधि करना चाहता हूं और मुझे किसी भी प्रकार के आपसे संघर्ष में कोई इच्छा नहीं है, जो मेरा नुकसान हो गया उसमें भी मुझे कोई नुकसान नहीं है और उसको भी मैं ज़्यादा मायने नहीं रखता हूँ। आखिरकार इस संधि के वार्ता के लिए हम्मीर देव की तरफ से रतिपाल को भेजा गया। रतिपाल की सहायता से एक और अन्य सेनापति रणमल को भी रतिपाल ने अपनी ओर मिला लिया और इन दोनों को अलाउद्दीन ने क्या लालच दिया कि रणथंभौर दुर्ग का हम आपको स्वामी बना देंगे हम्मीर देव की मृत्यु के पश्चात, और अगर आप हमें रणथंभौर के दुर्ग में पहुंचने का रास्ता दो या रणथंभौर में ऐसी स्थिति तैयार कर दो कि वो स्वयं ही दुर्ग का द्वार खोलने के लिए तैयार हो जाएं। तो इन्होंने क्या किया कि वहां की खाद्य सामग्री को दूषित करवा दिया और पीछे का रास्ता खोल दिया, जिससे कहीं ना कहीं जो राजपूती सेना थी उसके सामने कोई रास्ता नहीं बचा सिवाय अलाउद्दीन से संघर्ष करने के अलावा। ऐसे टाइम पे जब खाद्य सामग्री की कमी हो गई तो अमीर खुसरो का एक स्टेटमेंट मिलता है कि सोने के दो दानों के बदले चावल का एक दाना भी प्राप्त नहीं हो पा रहा था। तो ये बात ध्यान रखिएगा, इस टाइप का स्टेटमेंट भी कई बार पूछा जाता है कि अमीर खुसरो का यह स्टेटमेंट किस अलाउद्दीन के किस आक्रमण के संदर्भ में प्रचलित है, तो रणथंभौर आक्रमण के संदर्भ में प्रचलित है। अब देखिए, रणथंभौर का प्रथम साका और अलाउद्दीन द्वारा रणथंभौर पर विजय 11 जुलाई 1301 में। देखिए, खाद्यान्न का अभाव हो गया और रणमल और रतिपाल द्वारा विश्वासघात किया। इन दोनों ही परिस्थितियों के कारण हम्मीर देव को दुर्ग से बाहर निकलना पड़ा और उसने अपने वीर सेनापतियों के साथ क्या किया, अलाउद्दीन का सामना किया। आखिरकार हम्मीर लड़ता हुआ मारा गया। इसकी पत्नी रंग देवी और उसकी बेटी देवल देवी के नेतृत्व में राजपूत महिलाओं ने क्या किया, जौहर किया। यह रणथंभौर का प्रथम साका माना जाता है, कहा जाता है। जोधराज की रचना हम्मीर रासों में कहा जाता है कि मोहम्मद शाह की स्त्रियां भी रंग देवी और इनके साथ क्या हो गई, भस्म हो गई। कुछ स्थानों पर इस टाइप का भी उल्लेख मिलता है कि रंग देवी ने अपने साथ में राजपूत महिलाओं के साथ पद्मला तालाब में जल जौहर किया। चाहे जल जौहर हो या अग्नि में अपने आप को समर्पित करने वाला जौहर हो, दोनों ही जौहर अपने आप में राजपूत महिलाओं के सतत की रक्षा करने के लिए महत्वपूर्ण था। और ये राजस्थान का प्रथम साका भी माना जाता है। रणथंभौर का प्रथम साका भी है और राजस्थान का प्रथम साका भी है। साका किसे कहते हैं? जहां पे दो चीज हुई हो। केसरिया, केसरिया का मतलब जहां पे राजपूत राजा और सैनिक विद्रोही सेना के समक्ष अपने प्राणों का उत्सर्ग करते हैं, अपने प्राणों का बलिदान देते हैं, केसरिया प्लस महिलाएं अपने आप को अग्नि में समर्पित कर देती हैं या जल में समर्पित कर देती हैं और अपने प्राणों की आहुति दे देती हैं स्वेच्छा से। जहां पे केसरिया और जौहर दोनों शामिल होते हैं उसी को कहते हैं साका। देखिए, इस प्रकार 11 जुलाई 1301 को अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर अधिकार कर लिया और वहां का प्रशासक किसे बनाया? उलूग खां को बनाया। अलाउद्दीन ने मोहम्मद शाह से बुलाया और मोहम्मद शाह से कहा कि अगर मैं आपको, आप मेरे प्रति अच्छा व्यवहार करो, मेरी अधीनता स्वीकार कर लो और मेरा कहा मानो तो मैं आपको जीवन दान दे दूंगा। लेकिन मोहम्मद शाह जो अन्य राजपूत सेनापतियों के साथ साथ हम्मीर देव के साथ लड़ता हुआ घायल हो गया था। आखिरकार उसने कहा कि अगर मुझे थोड़ा भी जीवन मिले तो मैं सबसे पहला काम क्या करूंगा, अलाउद्दीन की हत्या करूंगा। इससे नाराज होकर अलाउद्दीन ने हाथी के पैरों से उसको कुचलवा कर उसकी क्या कर दी गई, अलाउद्दीन की सॉरी मोहम्मद शाह की हत्या करवा दी अलाउद्दीन द्वारा। हमीरदेव द्वारा अपने जीवन में सत्रह युद्ध लड़े, जिनमें सोलह में वो विजयी रहा और एकमात्र अलाउद्दीन खिलजी के समक्ष वो युद्ध में क्या रहा, पराजित हुआ। अपने वचन और शरणागति की रक्षा के लिए हम्मीर की हठ आज भी इतिहास में प्रसिद्ध है। ठीक है ना, मैंने आपको बताया था हम्मीर हठ किस इतिहासकार द्वारा लिखी, कौन करता है हठ, चंद्रमा करता है। कहाँ पे, शिखर पे बैठने की। तो चंद्रशेखर द्वारा ये हम्मीर हठ नामक ग्रंथ लिखा गया है। हम्मीर हठ कहते किसे हैं? हम्मीर हठ के संबंध में एक कथानक प्रचलित है, या कह सकते हैं एक आ, आपका चौपाई प्रसिद्ध है, सिंह सवन सतपुरुष वचन कदली फरे एक बार, तिरिया तेल हम्मीर हट चढ़े न दूजी बार। अर्थात शेरनी जंगल में राजा बनने वाले केवल एक ही शिशु को जन्म देती है। इसी तरीके से सतपुरुष जो अपना एक बार वचन दे देता है वह उसको त्यागता नहीं है, और केले का पौधा भी एक बार ही फलता है। इसी तरीके से लग्न के लिए किसी भी स्त्री के सिर पर दोबारा तेल नहीं चढ़ाया जाता है। इसी प्रकार हम्मीर द्वारा दिया गया वचन भी नहीं बदला जा सकता। यहाँ पे आपका Hammirdev Chauhan और रणथंभौर के चौहान कंप्लीट होते हैं। आप मुझे बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। ज़्यादा से ज़्यादा लाइव लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको पसंद आया हो तो अपने और साथियों को भी शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।